एक kundli सौ समाधान, देश की हर ज्योतिषीय पद्धति के समावेश के साथ संपूर्ण, आकर्षक और सबसे सटीक astrosage बृहत kundli आज अभी लें, क्योंकि भविष्य में ही छिपे हैं जीवन के संकेत।
जय श्री गणेशाय नमः। दोस्तों, स्वागत है आप सभी का दुनिया के नंबर वन ज्योतिष यूट्यूब चैनल astrosage tv पर। हर बार की तरह मैं नेहा राजपूत आपके सामने हाजिर हूं लेकर साप्ताहिक राशिफल 13 से 19 जनवरी के बीच का सात दिन कैसा रहेगा आपका, क्या कुछ होगा इन सात दिनों में खास, ये सारी जानकारियां देंगे। कौन कौन से तीज त्योहार हैं, अगर ग्रहों का गोचर हो रहा है तो किस ग्रह में हो रहा है और कौन सा ग्रह गोचर कर रहा है, ये जानकारी देंगे। कौन कौन से व्रत हैं ये बताएंगे, पंचांग क्या होगा, बहुत सारी जानकारियां हम आपको इस वीडियो में देने वाले हैं। सभी जो है राशि वालों को बताएंगे हम कि हर राशि के अनुसार जो है किस राशि पर क्या असर पड़ेगा ग्रहों के गोचर का और कैसा बीतेगा उनका पारिवारिक जीवन, वैवाहिक जीवन, प्रेम जीवन, ये सारी जानकारियां हम आपको देंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं सबसे पहले पंचांग के साथ। पंचांग क्या रहेगा तेरह से उन्नीस जनवरी के बीच? तो हिंदू पंचांग के अनुसार जनवरी माह के तीसरे सप्ताह की शुरुआत कृष्ण पक्ष की तृतीया तिथि को आश्लेषा नक्षत्र में होगी। वहीं सप्ताह का अंत जो है कृष्ण पक्ष की दशमी तिथि को विशाखा नक्षत्र में होगा। तेरह से उन्नीस जनवरी के इस सप्ताह में बहुत सारे व्रत और त्योहार भी आएंगे। आपको अब हम बताते हैं कि कौन-कौन से व्रत और त्योहार आने वाले हैं। सबसे पहले तेरह जनवरी को है संकष्टी चतुर्थी। हिंदू धर्म का एक प्रसिद्ध त्योहार है संकष्टी चतुर्थी। इस दिन गणेश भगवान की पूजा की जाती है। इसके बाद है पंद्रह जनवरी को तीन त्योहार, जिसमें पहला है पोंगल, जो कि तमिल माह की जो है पहली तारीख यानी चौदह या पंद्रह को आता है। इस बार ये पंद्रह जनवरी को आ रहा है। तमिलनाडु में जनवरी तक जो है गन्ना और धान की फसल पककर तैयार हो जाती है और इसी की खुशी में लोग पोंगल मनाते हैं। पंद्रह जनवरी को उत्तरायण भी मनाया जाता है। एक्चुअली मकर संक्रांति को ही गुजरात में, महाराष्ट्र में उत्तरायण कहते हैं। पंद्रह जनवरी को जो मकर संक्रांति है ये मुख्य पर्व है हिंदुओं का। तो पंद्रह जनवरी को तीन चीजें हैं, उत्तरायण, पोंगल और मकर संक्रांति। तो ध्यान रखें इस डेट का। तो कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो दो त्योहार, तीज त्योहार आ रहे हैं इस पूरे सप्ताह में, तेरह से उन्नीस जनवरी के बीच। तेरह को है संकष्टी और पंद्रह को है पोंगल, उत्तरायण और मकर संक्रांति। अब बताते हैं आपको कौन कौन से ग्रहों का गोचर हो रहा है। तो जनवरी का जो ये तीसरा सप्ताह है इसकी शुरुआत में चंद्रमा कर्क राशि में स्थित होगा और इसके बाद सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशियों में गोचर करेगा। सप्ताह का अंत वृश्चिक राशि में चंद्र के गोचर से होगा। चंद्रमा के अलावा इस सप्ताह तेरह जनवरी सोमवार को बुध का मकर राशि में और पंद्रह जनवरी बुधवार को सूर्य का मकर राशि में गोचर होगा। इसीलिए इन ग्रहों के गोचर का सम्मिलित प्रभाव सभी राशि के जातकों पर देखने को मिल सकता है। अगर बात करें कि कौन-कौन से राशियां इस हफ्ता एक्टिव रहेंगी तो कर्क, सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक राशि ये इस हफ्ते एक्टिव रहने वाली हैं। इस सप्ताह चंद्र जो है आश्लेषा, मघा, पूर्वा फाल्गुनी, उत्तरा फाल्गुनी, हस्त, चित्रा, स्वाति और विशाखा नक्षत्र में विराजमान होंगे। तो यह तो हमने आपको जानकारी दे दी कि इस सप्ताह यानी तेरह से उन्नीस जनवरी के बीच क्या-क्या खास चीजें होने वाली हैं, कौन-कौन से तीज त्योहार हैं, कौन-कौन से ग्रह जो हैं वो राशि परिवर्तन कर रहे हैं, ये सारी जानकारी हमने आपको दे दी है। अब आपको बताएंगे आपका राशिफल जो सबसे मेन है, क्या असर पड़ेगा आपकी राशि पर यह बताएंगे, लेकिन उससे पहले यह जान लें या सुन लें कि जो लोग पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हैं, जिनको नहीं पता है कि हमारा जो यह राशिफल होता है ये आपकी चंद्र राशि में आधारित होता है। तो चलिए इस वीडियो में बात करते हैं मकर राशि के जातकों के बारे में। इस सप्ताह की शुरुआत में चंद्रदेव आपकी राशि के सप्तम भाव में होंगे, जिसके बाद वो अष्टम, नवम, दशम भाव से होते हुए अंत में आपकी राशि के एकादश भाव में प्रवेश कर जाएंगे। इसी कारण आपको इन्हीं भावों के अनुसार फल मिलेंगे। इस सप्ताह की शुरुआत में जिस वक्त चंद्रमा जो है आपकी राशि के सप्तम भाव में होंगे, उस वक्त आपको अशुभ फल प्राप्त हो सकते हैं, क्योंकि कार्य क्षेत्र के लिए समय जो है अच्छा दिखाई नहीं दे रहा है। खासतौर से बिजनेस से जुड़े जातकों को इस समय कोई बड़ा नुकसान होगा, इसीलिए किसी भी नई डील के लिए दस्तखत करने से पहले सारे दस्तावेज को सही से जांच लें। इसके बाद सप्ताह के मध्य में चंद्र आपकी राशि के अष्टम, नवम और दशम भाव में गोचर करेंगे, जिसके चलते कार्यक्षेत्र पर अचानक आपका किसी गैर दिलचस्प स्थान पर ट्रांसफर हो सकता है, जिससे आपको अच्छा नहीं लगेगा। हालांकि ये स्थानांतरण जो है, ये बदलाव जो है आपके भविष्य के लिए अच्छा साबित होगा। आपका कोई पुराना दोस्त आपको धन से जुड़ा कोई बड़ा ऑफर दे सकता है, जिससे आपको लाभ उठाते हुए उसे लपकने की जरूरत होगी। आपको अपने पिता का भरपूर जो है साथ मिलेगा। आपकी परेशानी के समय वो सबसे बड़े मददगार के तौर पर उभरते हुए नजर आएंगे, इसीलिए आपको जो है उनका सम्मान करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, बात करें कि सप्ताह के अंत की, तो सप्ताह का अंत कुछ अच्छा साबित नहीं होने वाला, क्योंकि एकादश भाव में चंद्र के विराजमान होने से जो है आपकी माता जी की सेहत बिगड़ सकती है और घर का जो वातावरण है वो भी थोड़ा मायूस नजर आएगा। उनकी देखभाल करें, किसी अच्छे डॉक्टर से उन्हें दिखाएं। उसके बाद बात करें प्रेम जीवन की, तो प्रेम में पड़े जातकों को जो है इस समय अच्छे फल मिलेंगे। आप अपने प्रियतम को अपने दोस्तों से मिलवा सकते हैं। इस दौरान संभावना है कि प्रेमी को आपकी पसंद नापसंद जानने का मौका मिलेगा। आप उन्हें कोई उपहार भी देंगे, जिसे पाकर उन्हें आप पर और अधिक प्यार आएगा। वहीं मैरिड लोगों की बात करें तो उनके लिए समय अच्छा नहीं कहा जाएगा। आपका अपने जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर विवाद हो सकता है, जिसके परिणाम स्वरूप मन किसी भी काम में नहीं लगेगा और इससे आपके जो है मानसिक तनाव में वृद्धि देखी जा सकती है। तो ये परेशानियां हैं, इसको दूर करने के लिए क्या करना चाहिए? उपाय करना है आपको, सुबह के समय रोजाना श्री दुर्गा चालीसा का पाठ करें। जो परेशानियां आ रही हैं वो दूर हो जाएंगी और आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। ये सात दिन आपको इस उपाय को करना है। भाग्य स्टार के तौर पर आपको मिलते हैं पांच में से साढ़े तीन स्टार। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने जाना कि कैसा बीतेगा मकर राशि वालों के लिए आने वाला सात दिन। तो अगर इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी है तो इसे जरूर लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दें ताकि आने वाले सभी रोचक और अच्छी वीडियोस की जानकारी आपको समय से मिलती रहे। बाकी अगर आपको अपनी राशि नहीं पता है तो आप हमारी वेबसाइट www.astrosage.com पर विजिट कर सकते हैं या फिर आप हमारे मोबाइल ऐप astrosage kundli को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं और बहुत सारी जो है रोचक जानकारी jyotish से जुड़ी हुई आपको वहां मिल जाएंगी, तो जरूर विजिट करें। यही कामना करेंगे कि आने वाला सप्ताह आपके लिए बहुत बेहतर रहे, बहुत सारी खुशहाली लेकर आए। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में, तब तक हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और किसी का दिल मत दुखाइए। नमस्कार।